यह सवाल मेरे live stream के दौरान पूछा गया सागर भाई कोई antivirus बताओ मुझे मेरे android के लिए मैं रही चाहता है यह देटा लीक हो जाए मेरा फोन स्लो हो जाए तो वाइरस ना आये ऐसा कोई antivirus अच्छा सा बताओ तो मैं आपको कहता हूं कि android में antivirus डालने की जरूरत नहीं ह पर बना हुआ है कुछ तरीके हैं जिनसे आपके android में virus आ सकता है और उन तरीकों को जानना जरूरी है अगर आप सेफ रहना चाहते हो तो तो आपको किन बातों का ध्यान रखना है सबसे बली बात कोई भी antivirus की आपको जरूरत नहीं है simple और जो आते हैं वो क्या करते हैं व आवा कहीं से भी app डाल रहे हो वो आपको नहीं करनी कोई आपको share it से दे रहा है कोई आपको AP के बेज़के install कर रहा है कोई आपका दोस्त बुर रहा है मुझे अपना phone दे में तेरे phone में नई अप डाल देता हूं ये नहीं करना सबसे पहली बात दूसरी बात कि आपको ऐसे script, ऐसे ad, ऐसे malware download हो सकते हैं जो आपके phone को नुक्सान पहुचा सकते हैं तो दूसरी चीज क्या है trusted websites को visit करना है उसके लावा कुछ नहीं जो तीसरी चीज है कि आपको किसी भी link पर social media पर आये किसी भी link पर click नहीं करना और कुछ भी चीज download जो trusted source से नहीं है वो नहीं क रखते हो तो आपका phone safe and secure रहेगा अगली कुछ और भी चीज़े हैं आपको अपने phone में custom room नहीं डालना custom room एक android होता है software होता है जो अपने main software को हटाके आप custom room डाल लेते हैं जिससे आपको ज़्यादा feature मिलते है यह logo द्वारा modify किया गया android version होता है इसकी कोई guarantee नहीं कि इसक अपडेट आते हैं आपके phone में तो वह अच्छी बात है वह आपको करने चाहिए लेकिन AP के custom room और इन सब चीजों से आपको दूर रहना चाहिए नहीं डालना चाहिए को recovery वगएरा कुछ डाल रहे हो यह सब भी आपको flash कर रहे हो कोई चीज अपने phone में यह भी नहीं करना चाहिए तो इन सब चीजों का अगर आप ध्यान रखते हो तो आपके phone में कोई भी वाइरस नहीं आ सकता इसके कुछ exceptions है जिसमें आप कुछ नहीं कर सकते ऐसी कौन सी चीजे हैं जिससे आपके phone में वाइरस आ सकता है लेकिन आप कुछ भी नहीं कर सकते वह यह है कि अगर आप कुछ नहीं कर सकते वह उन company की कमी है जिससे कुछ ऐसी चीजे भी आपके phone में आ सकती है जो आप नहीं चाहते बहुत रेर होता है नॉर्मली आप इन चीजों का ध्यान रखो जो मैंने आपको बताई हैं आपके phone में वाइरस नहीं आएगा अब जब ऐसा है तो Android के लि दान रखना है वह इन चीजों को ही सुनिश्चित करती है जब आप इनको अपने phone में डाल लोगे तो वह चेक करती है कि क्या आप बहार से कोई एक्स्ट्रा वर्ण करेगी आपको वह अगर आप कोई वेबसाइट पर जाते हो तो हवस्त का plugin आता है ना ब्राउजर वाला त उसको विजिट करने से पहले तो यह वही चीज तो कर रही है जो मैने आपको बताई ना मैनुवली करने के लिए यह सारी चीज़ें वो सेक्यूरिटी अप्स औरमाटिकली करती है कॉंसेप्ट यही है इसलिए अगर आप चाहें तो एंटिवारस नहीं इस्तमाल कर सकते चलते रहते हैं प्रोसेसिंग पावर लेते रहते हैं तो मैंने आपको बता दिया कौन सा बैस्ट कोई बैस्ट नहीं इन चीज़ों को ध्यान रखो आप सेफ रहोगे अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो से लाइक करें दोस्तों के साथ शेयर करें साइबर सेक्य करो बैल आइकन को प्रेस करो और निटिफिकेशन आन करो और दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी करो मैं मुल तो आपसे अगली वीडियो में थैंक यू सो मच और गुट बाई झाल